प्रदेश में मॉब लिंचिंग की लगातार बढ़ती घटनाओं के खिलाफ Khargone A I M I M unit ने मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन देकर मॉब लिंचिंग करने वालों के खिलाफ रासुका के तहत कार्यवाही की मांग रखी। A I M I M के यासिर पठान द्वारा बताया गया कि भीड़ तंत्र द्वारा मुस्लिम समाज, दलित समाज और आदिवासी समाज को टारगेट बनाकर उनके साथ लगातार मारपीट की जा रही है, जिससे कि प्रदेश भर में भय का माहौल व्याप्त है। ज्ञापन में कहा गया कि सरकार ऐसे लोगों को चिन्हित कर उन पर सख्त से सख्त कार्यवाही कर उन पर रासुका की कार्यवाही करे। खरगोन से जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
लिंचिंग बंद करो, बंद करो, बंद करो। मॉब लिंचिंग बंद करो, बंद करो, बंद करो। मॉब लिंचिंग बंद करो, बंद करो, बंद करो। पूरे प्रदेश भर में भीड़ तंत्र द्वारा एक असामाजिक तत्वों द्वारा एक कट्टर सोच रखकर मुस्लिम समुदाय, आदिवासी और दलित समुदाय को टारगेट बनाकर मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, उनकी मॉब लिंचिंग की जा रही है। इसी के विरोध के अंदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन खरगोन यूनिट की जानिब से यह ज्ञापन दिया गया ताकि उन असामाजिक तत्वों के ऊपर, ऐसे लोगों के ऊपर जो देश को तोड़ना चाहते हैं, आपसी भाईचारा खत्म करना चाहते हैं, ऐसे लोगों पर सख्त कार्रवाई हो और हमने मांग की है कि उनके ऊपर रासुका लगाई जाए।
ये कहाँ कहाँ के मामले ऐसे हुए थे?
अभी हाल ही के अंदर इंदौर का मामला हुआ, नीमच का मामला हुआ, देवास ज़िले का मामला हुआ और इस तरह की जब घटनाएं होती है उसके लिए जब आवाज़ उठाई जाती है तो प्रशासनिक स्तर के ऊपर और सरकार के दबाव के अंदर आवाज़ उठाने वाले लोगों के खिलाफ उल्टी सीधी कार्रवाई की जाती है। अभी हाल ही के अंदर जिस तरह से इंदौर के अंदर मॉब लिंचिंग का जो घटना हुई थी, उसके बाद उस पीड़ित को लेकर जो लोग थाने गए थे उनके खिलाफ प्रशासन के द्वारा जिला बदर का उनको नोटिस जारी किया गया, जबकि वो लोग कोई गुंडे मवाली नहीं है, उनके अंदर से कई लोग समाज सेवी हैं और कई डॉक्टर इंजीनियर्स हैं जिनका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। उसके बावजूद भी राज्य शासन के दबाव के द्वारा, भाजपा के दबाव के अंदर आकर, सरकार के दबाव के अंदर आकर प्रशासन ऐसे प्रबुद्ध जन और जो समाज सेवी उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाई कर रहा है। हम इसका विरोध करते हैं और हम इसका खंडन करना चाह रहे हैं कि इस तरह की कोई कार्रवाई नहीं होना चाहिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।